नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में देखेंगे UPTET 2014 का सॉल्व paper, fast revision करेंगे। प्रीवियस ईयर के पेपर पढ़ लेना बहुत ही आवश्यक है क्योंकि एग्ज़ाम में उससे ही मिलते जुलते क्वेश्चन आते हैं। तो इसके पहले और भी प्रीवियस ईयर के पेपर जो हैं हम अपने चैनल पर अपलोड कर चुके हैं। यदि आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो चैनल पर जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। 2018, 2017 और 16 का UPTET का पेपर हम अपने यूट्यूब चैनल पर पोस्ट कर चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको पूरा लाभ हो सके। क्वेश्चन नंबर वन है, अभिप्रेरणा का वर्गीकरण होता है। ऑप्शन आपके सामने है, स्वाभाविक और कृत्रिम, कम महत्वपूर्ण तथा अधिक महत्वपूर्ण, जन्मजात तथा अर्जित, अभिप्रेरणा अभिप्रेरणा तथा प्रलोभन। तो सही आंसर आपको बताना है। वीडियो को पुश करके आप सही आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर थ्री, जन्मजात तथा अर्जित। अभिप्रेरणा का वर्गीकरण होता है जन्मजात तथा अर्जित। अगला क्वेश्चन है, सीखने की प्रक्रिया में सीखने का स्थानांतरण हो सकता है। ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर को आपको टिक करना है। सही आंसर है ऑप्शन फोर, ये सभी। तो सीखने की प्रक्रिया में सीखने का स्थानांतरण सकारात्मक हो सकता है, नकारात्मक हो सकता है, शून्य हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने की व्याख्या करता है? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर का आपको चुनाव करना है। तो सही आंसर हो जाता है ऑप्शन फोर, गेस्टाल्टवाद। तो अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने की व्याख्या का करता है गेस्टाल्टवाद। अगला क्वेश्चन है, मनोवैज्ञानिक, किस मनोवैज्ञानिक ने सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया? सही आंसर है ऑप्शन थ्री, एबिंगहास। अगला क्वेश्चन है, सीखने के नियम दिए हैं। सीखने के नियम दिए हैं, आपको बताना है किसने सीखने के नियम दिए हैं। सही आंसर है ऑप्शन थ्री, थॉर्नडाइक ने। अगला क्वेश्चन है, सीखना है, तो सीखना क्या है? ऑप्शन है व्यवहार में परिवर्तन, अनुभव तथा अभ्यास का परिणाम, व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन, उपरोक्त सभी। सही आंसर है ऑप्शन फोर, उपरोक्त सभी। तो सीखना व्यवहार में परिवर्तन भी होता है, अनुभव द्वारा अभ्यास का परिणाम और व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन। अगला क्वेश्चन है, शारीरिक वृद्धि और विकास को कहते हैं। शारीरिक वृद्धि और विकास को कहते हैं। सही आंसर है ऑप्शन सेकंड, अभिवृद्धि। अगला क्वेश्चन है, चिंतन संज्ञानात्मक पक्ष में एक मानसिक क्रिया है, यह कथन दिया गया है। तो यह कथन किसके द्वारा दिया गया है? सही आंसर है रॉस के द्वारा। चिंतन संज्ञानात्मक पक्ष में एक मानसिक क्रिया है, यह कथन रॉस का है। अगला क्वेश्चन है, बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है? सही आंसर है ऑप्शन फोर, प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है। अगला क्वेश्चन है, बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु है। सही आंसर है ऑप्शन सेकंड, बालक। बाल मनोविज्ञान का जो केंद्र बिंदु है वो बालक है। अगला क्वेश्चन है, अच्छी स्मृति की विशेषताएं हैं। अच्छी स्मृति की विशेषताएं हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा सही फोर, ये सभी। शीघ्र पुनः स्मरण, शीघ्र पहचान, अच्छी धारणा, ये सभी अच्छी स्मृति की विशेषताएं हैं। अगला क्वेश्चन है, संवेग शब्द का शाब्दिक अर्थ है। सही आंसर है ऑप्शन थ्री, उत्तेजना या भावों में उथल पुथल, ये संवेग शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है। अगला क्वेश्चन है, कौशल सीखने को, कौशल सीखने की पहली अवस्था है। कौशल सीखने की पहली अवस्था है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन फोर, अनुकरण। जो अनुकरण है वो कौशल सीखने की पहली अवस्था होती है। अगला क्वेश्चन है, मानसिक आयु के प्रत्यय का सर्वप्रथम प्रयोग किया। सही आंसर ऑप्शन फोर, बिने तथा साइमन ने। अगला क्वेश्चन, शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि है। सही आंसर ऑप्शन फोर, ये सभी। मॉन्टेसरी विधि, खेल विधि, किंडरगार्टन विधि, ये सभी विधियाँ शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि हैं। अगला क्वेश्चन है, बाल विकास में, बाल विकास में क्या होता है? ऑप्शन फोर देखिए, उपरोक्त सभी। प्रक्रिया पर बल है, वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल है, गर्भावस्था से किशोरावस्था तक का अध्ययन होता है। तो बाल विकास में ये तीनों पॉइंट आ जाते हैं, इसलिए ऑप्शन सही होगा उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है। तो सही आंसर है ऑप्शन फोर उपरोक्त सभी। तो देखिए क्या क्या क्षेत्र हैं। बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन, वातावरण का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अध्ययन, ये सभी बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र हैं। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक उपयुक्त जीवित रहता है का सिद्धांत है। सही आंसर है ऑप्शन थ्री डार्विन। अगला क्वेश्चन है, विनय साइमन परीक्षण द्वारा मापन किया जाता है। सही आंसर है ऑप्शन सेकंड विशिष्ट बुद्धि का। अगला क्वेश्चन है, संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं। सही आंसर ये सभी, शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक योग्यता, थकान। तो संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कारक ये सभी हैं। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहा जाता है, उक्त कथन है। तो यह कथन है क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन हरलॉक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है। सही आंसर है ऑप्शन थ्री व्यवहार में परिमार्जन। अगला क्वेश्चन है, वाणी दोष नहीं है। तो सही आंसर है ऑप्शन टू धीमी या तेज गति से बोलना, ये वाणी दोष नहीं है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, प्राथमिक स्तर पर मूल्यों की शिक्षा देने की सर्वोत्तम विधि है। सही आंसर है अध्यापक के व्यवहार में मूल्य स्थापन। अगला क्वेश्चन है, मूल्यों के वर्गीकरण में सम्मिलित नहीं है। सही आंसर ऑप्शन सेकंड एन केन प्रकारेण धनार्जन का मूल्य। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तित्व के संगठन का स्वरूप है। सही आंसर ऑप्शन सेकंड मनोवैज्ञानिक शारीरिक। अगला क्वेश्चन, आत्मकेंद्रित व्यक्ति होता है। सही आंसर है ऑप्शन वन अंतर्मुखी। जो आत्मकेंद्रित व्यक्ति होता है वो अंतर्मुखी होता है। क्वेश्चन नंबर 28, अपने ऊर्जा बल को बाहर की ओर अभिव्यक्त करने वाले व्यक्ति का प्रकार होता है। सही आंसर है ऑप्शन थ्री बहिर्मुखी व्यक्तित्व। अगला क्वेश्चन है, कक्षा चार का एक बच्चा सदैव चिंतित और कुंठित रहता है, आप क्या करेंगे? तो सही आंसर है ऑप्शन थ्री, स्वयं परामर्शदाता की भूमिका का निर्वाह करेंगे। अगला क्वेश्चन, भाषा विकास का सिद्धांत नहीं है। सही आंसर ऑप्शन थ्री, अतिरिक्त शक्ति का सिद्धांत। अगला क्वेश्चन है, संकर शब्द किसे कहते हैं? सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर है ऑप्शन फोर, दो भाषा के शब्दों से मिलकर बना शब्द संकर शब्द कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, सुत शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग होगा? सही आंसर है ऑप्शन फोर, आ। तो सुत में आ जोड़ देंगे तो हो जाएगा सुता, ये स्त्रीवाचक शब्द हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ है। सही आंसर ऑप्शन थ्री, अधिक प्रिय होना। अगला क्वेश्चन है, अश्व का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? सही आंसर कटक। अश्व का जो पर्यायवाची है वो कटक नहीं है। इस प्रकार के प्रश्नों पर आप अधिक ध्यान दीजिए जहां पर पूछा जाता नहीं है। अगला क्वेश्चन है, जो एक स्थान पर टिक कर नहीं रहता वाक्य के लिए एक शब्द कौन सा है? सही आंसर ऑप्शन थ्री, यायावर। अगला क्वेश्चन है, बुंदेले हर बोलों के मुंह, हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी, वह तो झांसी वाली रानी थी। प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता कौन हैं? सही आंसर है ऑप्शन सेकंड, सुभद्रा कुमारी चौहान। अगला क्वेश्चन है, समास का अर्थ है। समास का अर्थ होता है संक्षेप। अगला क्वेश्चन, भाषा के संबंध में उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य है। सही आंसर ऑप्शन वन, भाषा प्रयोग संबंधी कठिनाइयों की पहचान तथा उनका निदान। अगला क्वेश्चन है, प्रमुख भाषीय कौशल के अंतर्गत इनमें से कौन एक नहीं आता है? सही आंसर है ऑप्शन थ्री, हंसना। हंसना भाषीय कौशल के अंतर्गत नहीं आता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन वन, चौदह सितंबर को। अगला क्वेश्चन है, काव्य शिक्षण का उद्देश्य है।
सही आंसर ऑप्शन फोर, रसानुभूति रसानुभूति एवं आनंदानुभूति कराना। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस वाक्य में विशेषण का प्रयोग हुआ है? सही आंसर ऑप्शन थ्री, मेरी गाय काली है। इस वाक्य में विशेषण का प्रयोग हुआ है, विशेषण है काली। अगला क्वेश्चन, नाटक शिक्षण में कक्षा अभिनय प्रणाली के प्रयोग से। सही आंसर है ऑप्शन सेकंड, पत्रानुसार बच्चों द्वारा अभिनय से सीखने की प्रक्रिया में तेजी आती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न शब्द में अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है। सही आंसर ऑप्शन वन, वाहनारूढ़। अगला क्वेश्चन, किस रस को रसराज कहा जाता है? सही आंसर श्रृंगार रस को रसराज कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, घनानंद को किस युग का कवि माना जाता है? सही आंसर है ऑप्शन थ्री, रीतकाल का। जो घनानंद है उसे रीतकाल का कवि माना जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। तो देखिए कौन सा है। सही आंसर है ऑप्शन थ्री, आशीर्वाद। अगला क्वेश्चन है, को से किस कारक चिन्ह का बोध होता है? सही आंसर ऑप्शन वन, कर्म कारक का। अगला क्वेश्चन, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन का उपनाम है। सही आंसर ऑप्शन थ्री, अज्ञेय। अगला क्वेश्चन, बिहारी के प्रसिद्धि है, बिहारी की प्रसिद्धि है। तो सही आंसर है ऑप्शन फोर, दोहा। बिहारी के जो प्रसिद्ध हैं वो क्या हैं? दोहा। अगला क्वेश्चन है, पुनर्जन्म शब्द का सही संधि विच्छेद है। सही आंसर है ऑप्शन वन, पुनः धन जन्म। अगला क्वेश्चन है, शोक किस रस का स्थायी भाव है? सही आंसर करुण रस का। अगला क्वेश्चन, सूरदास ने किस भाषा में सूरसागर की रचना की है? सही आंसर ऑप्शन सेकंड, ब्रज भाषा। अगला क्वेश्चन है, दोहा में कितनी मात्राएं होती हैं? तो सही आंसर है ऑप्शन वन, चौबीस।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ हो, इस शब्द समूह के लिए एक शब्द क्या है? सही आंसर ऑप्शन वन कुलीन। अगला क्वेश्चन है, दाता शब्द का स्त्रीलिंग शब्द क्या है? सही आंसर है ऑप्शन थ्री दात्री। अगला क्वेश्चन, लड़का पेड़ से गिरा में कौन सा कारक है? सही आंसर है ऑप्शन वन अपादान कारक। अगला क्वेश्चन है, पापी में कौन सा विशेषण है? सही आंसर है ऑप्शन थ्री गुणवाचक विशेषण। अगला क्वेश्चन है, नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरद सी कल कांति थी में कौन सा अलंकार है? सही आंसर है ऑप्शन वन उपमा अलंकार। अगला क्वेश्चन है, बीजक किसकी रचना है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री कबीर दास की। जो बीजक है कबीर दास की रचना है। अभी तक हम लोगों ने बाल विकास और हिंदी के साठ क्वेश्चन देख लिए हैं। अब चलिए देखते हैं पर्यावरण के अगला thirty question. Question number one twenty one, वायु दाब नापने वाला यंत्र किस नाम से जाना जाता है? सही आंसर आपको टिक करना है ऑप्शन वन बैरोमीटर। अगला क्वेश्चन है, बीटी कपास है। बीटी कपास क्या है? सही आंसर है ऑप्शन टू एक ट्रांसजेनिक पौधा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा वायुमंडलीय प्रदूषक अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक है? सही आंसर है option one S O two gas, sulphur dioxide. अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सर्वाधिक उत्पादक पारिस्थितिकीय तंत्र है? सही आंसर ऑप्शन वन उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रसायन आम पकाने में प्रयोग होता है? सही answer option one calcium carbonate. अगला क्वेश्चन, कौन सी बीमारी दूषित जल पीने से फैलती है? सही आंसर ऑप्शन सेकंड टाइफाइड। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है?
सही answer option three CO, carbon monoxide. अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन द्विबीजपत्री पौधा है? सही आंसर ऑप्शन फोर सरसों एक द्विबीजपत्री पौधा है। अगला क्वेश्चन है, पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? सही आंसर है ऑप्शन वन जाइलम के द्वारा। पौधों में जल का अधिग्रहण जाइलम के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा प्रथम साहित्य स्रोत है? सही answer option one Rigveda. Question number one thirty one, वायुमंडल में 99% प्रतिशत भाग पर किन दो गैसों का विस्तार है? सही आंसर है ऑप्शन टू ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरणीय अध्ययन में शैक्षणिक भ्रमण का मूल उद्देश्य है। सही आंसर ऑप्शन टू छात्रों के लिए प्रत्यक्ष अनुभव। अगला क्वेश्चन, कार्किय रूप से शुष्क मिट्टी की क्या विशेषता है? इसको कैसे पहचानेंगे? सही आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन थ्री मिट्टी में लवण सांद्रता अधिक होगी, तो इस तरीके से हम पहचान सकेंगे। क्वेश्चन नंबर 134, सतत और व्यापक मूल्यांकन क्यों आवश्यक है? तो सही आंसर है ऑप्शन थ्री निरंतर मूल्यांकन होते रहने से शिक्षार्थियों में परीक्षा का अनावश्यक भय नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, चरने वाले पशु वनस्पति को कैसे बदलते हैं? सही आंसर है ऑप्शन थ्री चुनकर चरना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन स्वस्थ अस्थियों के लिए आवश्यक है? सही आंसर है ऑप्शन फोर कैल्शियम एवं विटामिन डी। स्वस्थ अस्थियों के लिए जरूरी है कैल्शियम तथा विटामिन डी। अगला क्वेश्चन है, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम है? सही आंसर है ऑप्शन वन माउंट केटू। अगला क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की खेल विधि आधारित है। सही आंसर है ऑप्शन फोर शिक्षण विधि के सिद्धांत पर।
अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल की सबसे निचली परत का क्या नाम है? तो सही आंसर है ऑप्शन फोर, क्षोभमंडल। अगला क्वेश्चन है, विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी का क्या नाम है? सही आंसर है ऑप्शन वन, स्कर्वी। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला आईपीएस अफसर कौन थी? सही आंसर है किरण बेदी। अगला क्वेश्चन, असम का प्रसिद्ध एक सींग वाले गेंडे वाला वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? सही आंसर काजीरंगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय चट्टान का उदाहरण है? सही आंसर ऑप्शन वन, बेसाल्ट। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के वातावरण की किस सतह में ओजोन परत पाई जाती है? तो सही आंसर है ऑप्शन टू, स्ट्रेटोस्फीयर में। अगला क्वेश्चन है, सिख धर्म के संस्थापक निम्न में से कौन हैं? सही answer option four, Guru Nanak Dev. अगला क्वेश्चन है, भूकंप की तीव्रता नापने का यंत्र है। सही आंसर ऑप्शन टू, सिस्मोग्राफ। अगला क्वेश्चन है, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक का नाम है। सही answer option one, Swami Dayanand Saraswati. अगला क्वेश्चन, बिहू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? सही आंसर असम। खाद्य श्रृंखला से परस्पर समूह को कहा जाता है। खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को कहा जाता है। सही आंसर है ऑप्शन थ्री, खाद्य जाल। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हमने देखा UPTET 2014 का सॉल्व paper, fast revision किया, 24 मिनट में 90 क्वेश्चन देखे। एक वीडियो को एक बार और देख लें तो आपको ये क्वेश्चन याद हो जाएंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनसे ही रिलेटेड क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो वीडियो ज़रा सा भी पसंद आए तो वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। चैनल पर नए हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। UPTET की तैयारी हम कराते रहेंगे और जो प्रीवियस ईयर के सारे पेपर हैं उनको हम लोग अपने चैनल पर अपलोड करेंगे तथा साथ ही मॉडल पेपर भी आपको यहाँ पर अपलोड करेंगे, जिनसे आपकी काफ़ी हेल्प होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।